टीवी के मोस्ट पॉपलर शो ये रिष्टा क्या कहलाता है कि फेम एक्टर रिशिकेश पांडे आजकल सुर्खियां बटोरती नजर आ रही है दरशल शादी के दस साल बाद उन्होंने अपनी पत्नी त्रिशा से डाइवास ले लिया दोनों ने लफ कम अरेंज मैरिज साल 2004 में की थी आपको बता दे कि दस साल साथ रहने के बाद और एक बेटा होने के बाबजूर दोनों ने दोसरे से डाइवास ले लिया बता दे कि दोनों की शादी शुदा जिन्दकी में काफी जादा प्राबलम आ रही थी और इसी वचांसे दोनों ने फैसला लिया एक दूसरे से अलग होने का साल 2014 में दोनों ने डाइवास के अर्जी डाली थी लेकिन साल 2020 में बता दे कि रिशिकेश पांडी ने खुद अपने इंटर्वियू में कहा है कि हम दोनों पती-पत्नी अलग हो चुके हैं लेकिन एक दूसरे के लिए हम दोनों की दिल में आज भी एक दूसरे के लिए काफीज जादा अलर्ट थी उस उनकी इस्जद करते थी अब क्योंकि अब आखिरकार फानली डाइवास हो चुका है तो अपनी पर्सनल लाइफ को लेकर खुल कर बात कर सकते हैं बता दे कि रिशिकेश ने ये भी कहा कि हम अफिशली अलग हो चुके हैं मैं प्यार में की गलत असर पड़े अगर मैं किसी के साथ देखा जाओं या बात भी करूं तो खबरे ना बन जाए यहीं सोचकर मैं सिंगल रहा एक सेलिब्रिटी होने का खामियाजा तो भुगतना ही पड़ता है इसलिए ना किसी से नंबर एक्सचेंज किया और ना ही किसी को डेट किया मैंने करियर की शिरुवात में ही शादी कर ले थी अब जब देखता हूँ कि मेरे काफी दोस्तों ने अभी तक शादी नहीं की है तो रिलेक्स महसूस करता हूँ कि चलो अब उनकी गैंग में मैं भी शामिल हो सकता हूँ बता दे कि रिशीकेश ने बताया कि उनकी बेच्सी की देख़वाल हूँ अकेले कर रहे थे पिछले एक साल से जब वो मेरे पास आता था तो मासे बारे में बूस्ता था तो मैं भाने बना कर टाल देता था अब लगता है कि वो मैच्श खुका है और इस नीους को थाल कर सक कि खुशी के लिए ये फैस्वा लिया है निशिकेश के आगे ये भी कहा फिल हाल लंबे समय के बाद मैं बैचलर हुआ हूँ मैं प्यार के लिए तैयार हूँ अभी किसी को डेट नहीं कर रहा हूँ क्योंकि मुझमें बहुत से बुराइया हैं चाहता हूँ कि वो बुराइय करने का प्लैन है और काम करने पर फोकस है हाल खी में ये रिष्टा क्या खिलाता है का शुटिंग ट्रैक खत्म हो चुका है जल्द ही अज़देवगन के डारेक्शन की में बनने वाली फिल्म में नज़राने वाले हैं जहां पर स्क्रीन अज़देवगन और बिग भी के सा था जिसकी वजह से रिषिकेश अपने डाइवोज के लिए चुपई साधे बैठे थी रिषिकेश पांडे का बेटा 12 साल का हो चुका है वो समस्तार है और पैरिंट्स की चीजों को समस्ता है रिषिकेश ने आग ये भी कहा कि एक बेटी अपनी मा से मिलने के लिए अप स् प्यार से विश्वास उच जाए रिषिकेश अभी भी प्यार में विश्वास रते हैं हाला कि किसी के साथ रिलेशन्शिप में ना आने की बात उन्होंने खुद देख है नेक्स आलाइब से रजश्री की रिपाउट